हेलो एब्रिवन वेल्कम टू ऑनलाइन पॉर्टल आफ दे इंजेनियर्स डियर इस्टुएंट जैसा कि हम लोग अपना टॉपिक मसीन डिजाइन डिसकस कर रहे थे जिसमें लास्ट लेक्चर में हम लोगोंने डिजाइन आफ बेरिंग के बारे में डिसकसन किया था वहां प स्लाइडिंग कॉंटाक्ट बेरिंग यह टॉपिक हम लोग इस्टार्ट करेंगा आज डिजाइन आफ स्लाइडिंग कॉंटाक्ट बेरिंग मैंने आपको दो टाइप का बेरिंग बताया था पहला आपको बताया था रोलिंग कॉंटाक्ट बेरिंग रोलिंग कॉंटाक्ट और दूसरा आपको मैंने बताया था sliding contact bearing rolling contact में क्या होता था ये bearing होती थी ये sept होती थी और दोनों के बीच में balls लगे होते थे मतलब ये आपका sept हो गई ये आपका bearing हो गया दोनों के बीच में कोई भी metal to metal contact नहीं होता था sliding contact जैसे आप sitka नहीं देखे दरवाजे की handle देखे जो बंद करते हैं वो आपके sliding contact bearing होगे that means direct metal to metal contact होगा यहाँ पे direct metal to metal contact होने की बज़ा से यहाँ पर जो material आपका sorry, जो heat होगी बहुत ज़्यादा generate होगी क्योंकि fraction बहुत ज़्यादा generate होगा in sliding contact bearing power transmit by power transmit by friction और rotation of shaft जब यह shaft हमारी rotate करेगी तो वो उसके उपर sliding motion के द्वारा power को transmit करेगी इसमें क्या होगा maximum friction force generate होगा जिससे यह हमारा क्या होगा durable कम होगा heat ज़्यादा generate होगा wear ज़्यादा होगा लेकिन इसमें heavy power को आसाने से transmit किया जा सकता है तो इस तरीके से यह हमारा हो जाएगा sliding contact bearing इस sliding contact bearing में हमारा होगा in sliding contact bearing इसमें देखे इन in sliding contact bearing power transmit by sliding motion of shaft power transmit by sliding motion of shaft power transmit by sliding motion of shaft motion between shaft and bearing bearing और shaft के बीज में sliding motion देखे यह अगर आप इस तरीके से स्लाइड भी करेगा और यह इसके अंदर ऐसे rotate भी करेगा तो जिस वजह से power हमारी इस सेट की सेट में transmit हो जाएगी तो अब इसमें इसकी power इसमें transmit हो जाएगी तो इस तरीके से हमारा क्या होगा यह bearing कहलाएगी sliding contact bearing अब इसमें क्या होगा due to due to sliding motion अच्छा यहाँ पर sliding motion होगा जिससे direct metal to metal contact होगा है ना direct metal to metal contact तो more friction and heat are generated more fraction and heat are generated so more required lubrication इसलिए इस heat और fraction को कम करने के लिए lubrication की requirement ज्यादा होती है so more required lubrication इस तरीके के bearing को हम लोग sliding contact bearing बोलते हैं तो अब इसमें आईए हम लोग इसके type के बारे में discuss करते हैं sliding contact bearing हमारी कितने type के होती है basically इसे हम लोग दो तरीके से define करते हैं एक हमारा होता है radial bearing और एक हमारा होता है thrust bearing sliding contact bearing का हम लोग जब type बताये थे आपको तो types of sliding contact bearing basically इसे हम लोग दो तरीके से classified करते हैं पहला हमारा होता है यह radial bearing और दूसरा हमारा होता है thrust bearing radial bearing को हम लोग क्या बोलते है जर्नल bearing बोलते हैं और यह हमारी होती है thrust bearing radial bearing मतलब journal bearing यानि कि shaft का जितना part bearing के अंदर होगा उसे हम लोग बोलेंगे journal of bearing bearing का journal और वो दो तरीके से होता है या तो shaft का पूरा part bearing में होगा तो उसे बोलेंगे full journal bearing bearing या तो shaft का कुछ part bearing में होगा तो उसे बोलेंगे partial journal bearing दो तरीके की bearing होगी partial journal bearing और full journal bearing thrust bearing मैंने आपको दो तरीके से बताया था एक pivot bearing बताया था और एक हमने बताया था color bearing अब pivot bearing को दो तरीके से मैंने बताया था फ्लाइट पिवोट बेरिंग और कॉनिकल पिवोट बेरिंग इसको मैंने दो तरीके से बताये था फ्लाइट पिवोट बेरिंग और कॉनिकल पिवोट बेरिंग similar हमने आपको color bearing भी दो तरीके से बताई थी यह हमने बताया था single color और multi color single color multi color bearing तो इस तरीके से हमने आपको bearing के बारे में बताया था किसका type? types of sliding contact bearing के बारे में हमने आपको बताया था और sliding contact bearing क्या होगी जो हमारा bearing cage के अंदर sliding motion produce करेगी यह हमारा high power को transmit करती है heavy weight को support करती है और इसकी life ज्यादा होती है हलाकि fraction होता है अब इसमें चलिए देखिएगा हम इसके बारे में और detailing करेंगे इसको पहला कि last lecture में आपने नोट किया था लेकिन फिलहाल इसको फिर सो नोट कर लीजे फिर इसके बाद हम लोग आब इसके आगे के design process को discuss करते हैं चलिए इसके आगे के process को हम लोग discuss करते हैं देखिए यह जो हमारा journal bearing होता है वो दो तरीके से होता है हम बात करेंगे types of journal bearing types of journal bearing यह basically हमारी two types होती है first आपका होता है full journal यह देखिए यहाँ पे जो हमारा journal bearing है full journal bearing और partial journal bearing partial journal पहले यह समझे कि journal क्या होता है journal क्या होता है इसको देख लीजिए फिर full और partial के बारे में हम लोग discuss कर लेंगे support करिए कि यह shaft है अब यह इस bearing पे लगा हुआ है अब यहाँ पे यह bearing जो हमारी लगी है यह आपका sliding motion में है अब यहाँ पे देखिए shaft का इतना part इसके अंदर है तो इस part को बोलते है journal है ना the part of shaft which is intermediate in bearing is called general इसमें देखिएगा the part of shaft which is in bearing case is called journal अब पहला इसमें पढ़ते हैं full journal bearing क्या होती है फिर पढ़ेंगे partial journal bearing full journal bearing देखिए जब इसका हम लोग front view बनाएंगे तो यह कुछ हमारा इस तरीके से बनता है यहां पर हमारा क्या होता है सैप्ट होती है यह आपकी सैप्ट होती है और यहां पर हम क्या भर देते हैं लूब्रिकेंट भर देते हैं जिसमसे आपका bearing का मेटल डारेक्ट इस मेटल के कॉंटेक्ट में न आपाए और इसके प्रेसर की बज़ाए से रोटेट करेगा और सपोर्ट करेगा यह इतना प्रेसराइज कर दिया जाएगा कि यह सैप्ट नीचे नहीं आएगी हाई स्पीड पर और मेन फंक्शन तो ही था कि सैप्ट को सपोर्ट करना और हैबी आर्पियम पर रोटेट कराना तो यह हमारा दोनों फंक्शन इसमें एचीव हो जाएगा अब इसमें देखे फूल जर्णल वेरिंग जो होती है वह थ्री टाइप्स की थी है वह हमारी पहला देखिए आयेट रेष्ट रेष्ट कंडिशन में जाब यह पूल जर्रनल वेरिंग होगी तो इसका देखे हमारा कैसा डाइग्राम बनेगा उस समय देखिएगा देखिए सपोच करिए यह सैट हो जाए यह बेरिंग हो जाए तो अब यह जो सैट होगी आपकी वो कुछ यहाँ पर इस तरीके से रखी गई होगी जब यह रेश्ट कंडिशन में होगा तो यहाँ पर फ्लूड ऐसे भरे होगी और यह सैट का वेट की बज़े से यह इसके लाइन आफ एक्षन पर माल लेजे यह यहाँ पर है यहाँ पर आकर यह क्या हो जाएगा बैठा रहेगा डिव टू ग्रैविटी फोर्स या डिव टू सेल्फ अब हम क्या करेंगे इसे स्टार्ट करेंगे इस्टार्ट करेंगे सेकेंड पॉइंट हो जाएगा स्टार्टिंग में जो डाइग्राम हमारा बनेगा वो कैसा बनेगा देखे यह हमारी हो गई यह सैप्ट हमारी क्या होगी ऐसे रोटेट करेगी और रोटेट करके ऊपर यहाँ पे कॉंटेक्ट करना शुरू करेगी ऊपर राइज करना शुरू करेगी और थोड़ा सा गयप हो जाएगा देन यहां पर हमारे क्या होंगे लिक्विड हमारे फिल किये जाएगे इस तरीके के जब डाइग्राम आपको मिलेगा तो उसे बता दीजेगा अब इस्टार्टिंग कंडिशन आप बेरिंग अब स्टार्टिंग बाद भी हाई आर्पियम पर एचीब कर लेगा हाई आर्पियम एचीब कर लेगा तब यह वाला डाइग्राम आपको दिखाई देने लगेगा आयेट रणिंग कंडिशन रणिंग कंडिशन में हमारा क्या होगा इस तरीके से देखे यह आपकी स्ट होगी यह आपकी बेरिंग होगी और यह बीच में लूब्रिकेंट आ जाएगा इसमें इस तरीके की बेरिंग को हम लोग बोलेंगे इस तरीके की Bearing को हम लोग बोलेंगे Bearing at Running Condition जब Bearing हमारी क्या हो जाए? Running Condition में आ जाए यह हो जाएगी Sapt और यह हो जाएगा Lubricant और यह हो जाएगा आपका Bearing Race तो इस तरीके Condition को हम लोग बोलेंगे Journal Bearing दो तरीके का होगा Full Journal Bearing और Partial Journal Bearing Full Journal Bearing में इसका जो Rotation होगा Rotation आप से अप एज यह ही सब कोशन आपका बनता है एज कितना होगा? 360 डिगरी पूरा यह Rotate करेगा इसके अंदर इसे हम बोलेंगे Full Journal Bearing अब सेकेंड बात कर लेते हैं Partial Journal Bearing का इसे रिमूब करते हैं सेकेंड हेडिंग डालते हैं Partial Journal Bearing इसमें क्या होगा? यह जो Bearing का Supporting Element है यह पूरा नहीं होगा केवल और केवल 120 डिगरी सेंटीग्रेट तक होगा That means अगर इसका हम डाइग्राम बनाना चाहें तो यह हमारा कूच इस तरीके से बनेगा और इस तरीके से हमारा होगा यह जो Angle आपको दिखाई दे रहा है यह Angle आपका 1 20 डिगरी होगा और इस तरीके से इसमें क्या होगे? Lubricant फिल किये गये होगे ऐसी Bearing को हम लोग बोलेंगे Partial Journal Bearing इस पर जो आपका यह Angle दिखाई देगा Angle of Rotation of Bearing is यही पूर्षता है आपसे कोशन Bearing is 120 डिगरी तो इस तरीके के Bearing को हम लोग बोलेंगे Partial Journal Bearing तो यह हमारी हो जाएगी दो तरीके के Bearing आप इससे नोट करिए फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं इसमें हम लोग चाहे तो ऐसा भी कर सकते हैं कि देखे यहां से लेके यहां तक यह contact है यहां से लेके यहां तक contact है और इसमें देखेगा यह पूरा यह contact है इसमें यह पूरा contact है तो इसमें क्या होगा Angle of contact between bearing is Contact in bearing is या तो 180 degree centigrade दे सकता है और 120 degree दे सकता है तो इस तरीके की bearing को बोलेंगे partial journal bearing चलिए next हम देख लेते हैं pivoted bearing हमारी क्या होती है जिसे हम लोग pivot bearing बोलते हैं उसे हम लोग क्या कहते हैं pivot bearing में हमारा क्या होगा ये जो sap हमारी होगी इस तरीके से vertical हमारी इस पे support करेगी और यहां पर यह जो bearing लगे होंगे यह जो bearing लगे होंगे यह sap to vertical direction में rotate करेगी और इसे support करेगी इस तरीके के element को हम लोग बोलते हैं यहां पर जो bearing लगा होगा इसे बोलेंगे pivot bearing इसमें के वाल radial load हमारा bearing में bear करता है इस बेरींग साब्ट और यूवले वर्ट के लगे लोगेके लायके लोगेस Only radial load, radial load can adjust. तो एसतरीक्य के bearing कौर्पलोग बोलते हैं, pivot bearing. यह दो तरीके से होती है, flat pivot और conical pivot. इसका जो यहां पर bearing बनती है, या तो यह flat होगी, या तो यह इस तरीके की conical, conical का मतलब इस तरीके की बनाई जाएगघी. तो इससे नोट करिए, Pivot Bearing क्या होती है, फिर इसके बाद हम लोग पढ़ते हैं, Colour Bearing और फिर इसके आगे की Discussion करते हैं, Pivot Bearing का अगर हम बनाना चाहें, तो दो तरीके सा हम लोग बना सकते हैं, इसको चाहे तो आप diagram अच्छा करने के लिए ऐसा हैं बना सकते हैं, ऐसा भी बना सकते हैं, अब यह जो bearing होती है, यह दो तरीके की होती है, एक flat pivot होती है, और एक conical pivot होती है, यानि कि यहाँ पर देखिए, यह जो bearing आपकी बनेगी, यहाँ पर यह जो support होंगे, इसे बोलेंगे flat pivot bearing, और यहाँ पर इस तरीके की जो bearing होगी, इसे बोलेंगे conical pivot bearing, तो इस तरीके से आप इन दोनों को नोट करिए, देन हम लोग स्टार्ट करेंगे, कॉलर बेरिंग हमारी क्या होती है, किलियरेंस बेरिंग क्या होती है और लुब्रिकेशन आप बेरिंग क्या होता है चलिया कॉलर बेरिंग हम लोग पढ़ लेते हैं होती है इसे remove करते हैं यह ही पर हम लोग देख लेते हैं color bearing चलिए आप बात करते हैं हम लोग color bearing के बारे में इसमें क्या होता है color is attached with sap यह जो sap हमारी होती है यहीं पर collar attach कर दिया जाता है और इसके बाद यह पूरा का पूरा यह हमारा structure तो रहेगा ही है ना इस तरीके से यहां पर हमारा क्या लग जाता है यह color in color bearing color are attached with sap ऐसा देखिए color is attached with sap इसमें हमारा क्या हता है sap में color हमारा attach किया जाता है इस तरीके की bearing को हम लोग बोलते हैं color bearing इस तरीके से इसका structure होगा यहां पर यह color लगा होगा है ना अब अगर यह color आपका single लगा होगा तो इसे हम लोग single color bearing बोलेंगे और color अगर multiple लगे होंगे इस तरीके से तो इसे हम लोग क्या बोलेंगे multi color bearing बोलते हैं तो यह हमारा होता है color bearing अब चलिए इस bearing में lubrication की बेहद requirement है without lubrication यह bearing हमारी possible नहीं है इसका design करना possible नहीं है तो आप पहले हम इसके lubrication के बारे में सीखते हैं कि journal bearing में या हम जो पढ़ रहे हैं अपने sliding contact bearing में कितने type का lubrication यूज करते हैं तो आईए सबसे पहले इसे note करिए फिर heading डालते हैं types of lubrication है न तब यहां पर आपको बताएंगे hydrostatic lubrication क्या होता है hydrodynamic lubrication thin film lubrication thick film lubrication और zero film lubrication क्या होता है इसे note करिए फिर हम लोग तुरंत heading डालते हैं types of lubrication हाइए रहाई आईए धिरी तुरंत और प्यान अपनगे लाँ आफिए वहाँ आपको अ एगने पर नहाँ फिर फस्मेड़ कैस्वाचली चाश्वाचली कर रहाँ बालते हैं तो यहाँ जो रहाँ थाएग पोग्सावशली जालते हैं जो अहाँब़गर एग्यान के पहत चलिए टाइट आप लूब्रिकेशन इन बेरिंग बेसिकली हम लोग दो टाइप का लूब्रिकेशन करते हैं according to thickness of lubricant यह देखिए यहाँ से लेकर यहाँ तक यह आपका क्या है lubricant का thickness है यह सारे हमारे क्या है lubricant के thickness है आप यहाँ पे thickness बहुत कम है यहाँ पे बहुत ज्यादा है तो हम क्या करेंगे इसे classify करेंगे according to thickness of lubricant तो यह हमारा होता है पहला thin film lubrication और दूसरा हमारा होता है thick film लूब्रिकेशन thin film का मतलब बहुत कम मात्रा में lubrication होगा बहुत पतली लेयर बनेगी metal to metal और thick film क्या होगा दो metal के बीच में एक मोटी लेयर बनेगी जैसे यहाँ पर देखिए metal to metal contact avoid कर रही है इसलिए इसमें speed बहुत ज़्यादा रख सकते हैं लेकिन thin film में speed कम रखते हैं अब thick film को भी हम लोग दो तरीके से specify करते हैं अच्छा एक और है zero film lubrication यह भी जाननेजे zero film lubrication तो इस तरीके से तीन lubrication हमारा होता है जिसमें जो thick film lubrication होता है इसे हम लोग दो तरीके से classified करेंगे hydro static thick film lubrication और hydrodynamic thick film lubrication यह हमारा होता है हाइड्रो इस्टेटिक थिक फिल्म है लोब्रिकेशान यह एंड हाइड्रो डाइनमिक थिक फिल्म है लोब्रिकेशं अब हम point by point step इस्टेप स्टार्ट करते हैं पहले thin film क्या होता है फिर thick film क्या होता है फिर zero film और फिर hydrostatic और hydrodynamic तो पहले देखे thin film lubrication छोटा सा है थिन, फिल्म, लुबरीकेशन, देखें थिन फिल्म में क्या होगा? यह जो हमारा बेरिंग होगा और यह जो हमारी सेप्ट होगी, इसके बीच यह जो लुबरीकेशन होगा, इसकी थिकनेस बहुत कम होगी लग भग निगलिजबल होगी जिससे मेटल टू मेटल कॉंटेक्ट की संभावना या पोसिबिल्टी ज्यादा होगी जिस वज़े से इसकी स्पीड हम हायर स्पीड नहीं रख सकते हैं In this lubrication Thickness of Film of oil is very less So, the possibility of metal So, the Metal contact Is very high So, यह हमारा होगा Thin film lubrication अब इसमें for example यह जैसे हमारा हो गया एक metal और माल लिजे यह कोई हम ऐसे material बना दे और यह कोई हम ऐसे दूसरा material बना दे आप इन दोनों के बीच में लूब्रिकेशन करना हो तो यहाँ पर यह जो लूब्रिकेशन का quantity है यह बहुत कम हो बहुत कम हो इतना कम हो कि मेटल तो मेटल डारेक्ट कांटेक्ट की संभावना बनी रहे है इसे बोलते हैं फीन फिल्म लूब्रिकेशन अब अगला बात करते हैं नेक्ट पॉइंट थिक फिल्म लूब्रिकेशन चलिए नेक्ट पॉइंट हम लोगी स्टार्ट करते हैं ठीक फिल में, लूब्रिकेशन, नेक्स्ट स्टार्ट करते हैं, ठीक फिल में, लूब्रिकेशन, इसमें हमारा क्या होता है, ठीक, दीक, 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 दी high speed, so the bearing operate at high speed, high speed पर operate करेगी, जैसे यह हमारा हो गया, sap यह हो गया, आपका lubricant इसके अंदर फिल किया गया है, यह हो गया हमारा, sap और यह lubricant, और यह हमारी हो गई, bearing, तो इस तरीके से, bearing और sap के बीच में, एक मोटी यानि एक ठिक layer है oil की, जिससे हमारा क्या होगा, यह rotate करता रहेगा, और high rpm पर यह oil का pressure इसे नीचे नहीं आने देगा, तो इस तरीके के bearing को बोलेंगे, thick film, lubrication, अब इसमें देखिएगा, जैसे इस तरीके से अगर हम देखना चाहें, तो माल लेजे कूछ, इस तरीके से कोई diagram बना हो हमारा, आप दोनों के बीच अगर lubrication की बात करें, तो यहाँ पर देखिए, एक higher label thickness quantity का lubrication लगभग, इतना हमारा यह हो जाएगा, इसे हम लोग बोलते हैं, थिक फिल में, लुब्रिकेशन, चलिए, यह हमारा हो गया, thin film lubrication और thick film lubrication, अब हम लोग इसके अंदर की detailing करते हैं, thick film lubrication, hydro static lubrication क्या होता है, और hydro dynamic lubrication क्या होता है, इन दोनों के discuss करेंगे, और zero film lubrication का मतलब, सीधे metal to metal contact होगा वहाँ पर no lubricants are available between to contacting of metal तो इसे note करिए फिर हम लोग इसके आगे की बात करते हैं चलिए तो अब हम लोग इस्टार्ट करते हैं hydrostatic and hydrodynamic bearing के बारे में इसके पहले देखे जीरो फिल्म लूब्रिकेशन क्या होता था एक लाइन इसके बारे में भी जान लीजे जीरो फिल्म लूब्रिकेशन यह हमारा क्या होता है when no lubricants are available in between metal is called when no lubricants are available in bearing जब bearing में कोई भी lubricant available नहीं होगा तो उसे जीरो फिल्म लूब्रिकेशन बोलते हैं then zero film lubrication के बाद चलिए start करते हैं hydro static और hydro dynamic जो हमारा है thick film lubrication का पाथ तो चलिए यहीं पर start करते हैं hydro static and hydro dynamic lubrication bearing और एक टर्म आपको यहीं पर समझा दे eccentric city क्या होता है देखें एक टर्म आपको बता दे eccentric city क्योंकि माल लीजिए question आप से आज आ सकता है objective में eccentric city मतलब क्या होता है जब देखें bearing क्या है ऐसी bearing है और ऐसी shaft है तो दोनों का center एक ही जगा पे है इस condition में कहेंगे no eccentric city on this bearing लेकिन second condition में अगर bearing यहाँ पे है और shaft यहाँ पे हो जाए तो shaft का shaft का center यहाँ पे होगा और bearing का center यहाँ पे होगा दोनों के बीच के distance को eccentric city next case shaft ऐसी bearing ऐसी हो shaft ऐसी हो तो उस समय shaft का center यहाँ पे होगा bearing का center यहाँ पे होगा इसे हम लोग बोलेंगे eccentric city of bearing distance between two centers of distance between centers of shaft and bearing is called eccentric city ऐसे देखें distance between shaft and bearing Bearing is called eccentric city तो यह हमारा हो जाएगा eccentric city अब आईए स्टार्ट करते हैं Hydro-static thick film lubrication क्या होता है तो देखिए बस objective ऐसे इसे related question पूछा जाता है बहुत ज्यादा tough नहीं पूछा जाएगा Hydro-static Thick film lubrication इसमें क्या होता है यह जो हमारा thick film lubrication है देखिएगा यह जो हमारा thick film lubrication है इसके अंदर यह जो lubricant हमारा भरा हुआ है यह तो ठीकले सो जाएगा यह जो lubricant हमारा भरा हुआ है वो देखिए कैसे भरा जाता है यहाँ पर एक pump लगा दिया जाता है यह हमारा pump लगा दिया जाता है और लगातार यह pump हमारा क्या करता है operate करता रहता है और इसके pressure को maintain किये रहता है high pressure होगा तो यह shaft आपकी बिल्कुल center में rotate करेगी जब इस pump का speed low कर देंगे तो इसका pressure low हो जाएगा तो यह shaft आपकी नीचे जानी शुरू हो जाएगी और इस condition में आ जाएगी तो इस तरीके से when the pump are used for maintain the lubricant pressure in bearing is called hydrostatic thick film lubrication bearing आईसे देखिए when the pump are used for maintained the bearing lubricant bearing pressure of lubricant is called hydro static hydro static thick film लुबरिकेशन तो यह हमारा हो गया hydrostatic thick film लुबरिकेशन next बात कर लेते हैं hydrodynamic thick film लुबरिकेशन की चलिए यहां पर बात कर लेते हैं hydrodynamic thick film लुबरिकेशन की चलिये हाइड्रो डाइनमेक ठीक फिलम है लुब्रीकेशन इसमें क्या होगा जैसे यहां पर प्रफ यूज़की आ जाता था अच्छा इसमें देखें पहले से ही इसमें लिक्विड को डाल दिया जाता है उसके बाद इसे चारो तरफ से कवर्ड कर दिया जाता है अब यह high speed पर rotate करेगा तो वो cover ही उसे रोकेगा और वहीं पर प्रेशर को maintain करके रखेगा मतलब no external pump are used for maintain the pressure only cover plate are used for maintain the pressure in bearing is called hydrodynamic thick film lubrication bearing no external pump are used for maintain the pressure used for maintain the pressure are covered plate ऐसे देखेगा no external pump are used only only हमारे कें cover plates are used for maintain the bearing pressure of lubricant is called hydrodynamic hydrodynamic thick film lubrication bearing hydrodynamic thick film lubrication bearing तो यह था इस्टुडेंट हम लोग का bearing कितने टाइप का होता है और हमने पहले design कर लिया था roller bearing के बारे में अब आए कुछ important points इसे पहले note कर लिजे फिर इससे related important point हम लोग discuss करेंगे इसके लिए यही diagram होगा इसलिए इस diagram को भी हमने remove नहीं किया था यह बाला diagram होगा आपका hydrodynamic thick film lubrication का इसे note करिए फिर इससे related कुछ हम लोग terminology को समझते हैं क्या होता है अब कुछ important terminology हम लोग इससे सीखते हैं क्या क्या important होता है bearings related चलिए जैसे हम लोग पढ़ते हैं diametral clearance क्या होता है और radial clearance क्या होता है इसके बारे में diametral clearance यदि इसे हम लोग C से denote करें तो इसमें क्या होगा support करिए यह हमारी sap हो गई ऐसी condition में हमारी है अब इसमें हमारा क्या होगा माल लिजे sap का diameter यह है और bearing का diameter यह है दोनों के बीच के distance को हम लोग diametral clearance कहते हैं इस दिस्टेंस बीच्टेंस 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 बीच्टें center that means अगर हम C की बात करें तो देखे अगर इसकी value निकाल नहीं हो तो यह हमारा हो जाएगा capital D और यह हमारा हो जाएगा small d तो हम इसे कह सकते हैं diametral clearance is equal to capital D minus small d इस तरीके से हम लोग diametral clearance निकाल सकते हैं अब आगे बात करेंगे radial clearance क्या होता है radial clearance हमारा क्या होगा it is the distance between radial of radial मतलब radius of bearing and sat it is the distance between radial of bearing and bearing and sap bearing और sap के बीच के distance को हम लोग कहेंगे यदि इसे हम R से denote करें तो या इसे हम लोग और दूसरे से denote कर लेते हैं माल लिजे इसे हम लोग C1 से denote करें clearance को C से denote कर रहे थे इसे हम लोग C1 से denote करें तो capital R मतलब इसका diameter radius हो जाएगा minus small r इसका हो जाएगा या इसे हम लोग लिख सकते हैं C1 बराबर R बराबर किसके होता है देखे D बराबर 2R के होता है तो R बराबर D by 2 के होता है यह हो जाएगा D by 2 minus small d by 2 अब इसे solve करेंगे तो C1 बराबर capital D minus small d upon 2 के होता है चुकि हम जानते हैं C is equal to capital D minus small d then C1 बराबर इसकी value किसके बराबर हो जाएगी C upon तो इस तरीके से एक note point करके आप लिखिएगा यह question आप से पूछा जाता है यह note important point है यह हमारा क्या होता है Radial clearance is the half of diametral clearance Radial clearance is the half of diametral clearance तो इस तरीके से इसे आप note करिए Radial clearance और diametral clearance को चलिए फिर इसके बाद हम लोग और आगे की बाद discuss करेंगे चलिए इसे note करिए फिर हम लोग आगे की बात करते हैं एक तर्म आप से पूछा जाता है diametral clearance ratio क्या होता है यह तर्म आप से पूछा जाता है तो यह ratio क्या होता है It is the ratio between diametral clearance C and dia of journal Journal मतलब यह shaft हमारा होता है It is the ratio between ratio between ratio between diametral clearance and and dia of journal मतलब यह तर्म आप से पूछा जाता है dia of journal अब देखे dia of journal माल लिजए इसको हमने small d माना था bearing का dia capital d माना था तो यह हमारा हो जाएगा यदि से हम लोग इस ratio को माल लिजए हम लोग देखे यह हो जाएगा C upon D C मतलब clearance of diametral upon D मतलब diameter of shaft या diameter of diameter of shaft या diameter of journal अब C की value अगर हम लोग रखेंगे तो C बराबर क्या था capital D minus small d upon d या तो हम लोग इसको इस तरीके से लिख सकते हैं या इसे हम लोग ऐसे देखेगा diametral clearance ratio को एक term हम लोग इसे represent करते हैं HO से माल लीजे आ तो इसे हम लोग ऐसे लिख दे C दी इसी बात है C minus D is equal to अगर small d common ले ले तो यहां से क्या हो जाएगा ये D by 2 minus 1 अपान हो जाएगा है ना तो ये हो जाएगा 1 minus D by इस तरीके से भी हो जाएगा ये हमारा होता है diametral clearance ratio अब इसके बाद इसे नूट करिए फिर एक ratio हम लोग पढ़ते हैं minimum oil thickness हमारा क्या होता है minimum oil thickness ये हम लोग टर्म पढ़ लेते हैं minimum oil thickness इसमें क्या होता है देखे जब support करिए कि bearing हमारी पूरा complete lubrication में हो complete lubrication में हो तो उस समय minimum oil thickness का मतलब ये वाली जो thickness होगी ये कहलाएगी minimum oil thickness when bearing are operate at complete lubrication when bearing are operate at complete at complete lubrication then then it is called minimum oil thickness और ये हमारा जो minimum oil thickness यदि से हम HO से denote करें तो HO बराबर CY 4K होता है यदि से हम HO से denote करें तो ये हमारा होता है diametral clearance जो हमारा होता था capital D minus small dk देखें ये support करें capital D हो गया अगर यहाँ पर देखें ये small d हो जाए माल लेजे ये हो जाए small d और ये हो जाए capital D तो बीच का ये जो clearance यहाँ पर मत देखेंगा यहाँ पर मत देखेंगा ये वाला जो clearance होगा इसे हम लोग बोलते है diametral clearance C ये हमारा होता है diametral clearance C यदि इस C में by 4 कर देंगे तो यहाँ पर ये minimum oil thickness हमारा इस तरीके से निकल जाएगा तो ये हमारा होता है minimum oil thickness यहाँ पर आप इसकी value find कर रहे थे ये diagram थोड़ा सा उल्टा बन गया था इसकी value find कर रहे थे that means ये value प्लस ये value ये क्या होगा total value में से इस value को minus कर देंगे तो निकल जाएगा बाकी जो हम लोग निकाल रहे थे इसको तो ये हमारा हो जाएगा एक center ये होगा एक center ये होगा दोनों के बीच की value हम लोग कहेंगे C1 तो इस तरीके से ये सब important point चल रहे हैं जो exam में आने की संभावना रहती है इसे note करिए फिर उसके बाद हम लोग आगे की बात करते हैं कुछ और important point चलिए next point हम लोग eccentric city ratio के बारे में देख लेते हैं जब उसका center अलग-अलग हो जाता है X line of action में भले ही हो लेकिन center जैसे इसका center यहाँ पर है इसका center यहाँ पर इस bearing का center यहाँ पर है और sap यानि की इसका general का center यहाँ पर है journal का center तो उस समय हम लोग इसका ratio देखेंगे क्या होगा आई हम लोग परते हैं eccentric city ratio या इसी को हम लोग attitude भी बोलते हैं attitude eccentric city ratio और attitude यह हमारा होता है it is the ratio between eccentric city C and the diametral clearance या radial clearance C1 it is the या इसे देखेंगे गा it is the ratio between eccentric city and radial clearance मतलब जैसे देखेंगा यह यहां से लेके यहां तक यह हमारा क्या है eccentric city है और नई सारी यहां से लेके यहां तक यहां से सपोज करेंगे इसका diameter यह है इसका diameter यह है इसके बीच के distance को हम लोग बोलेंगे diametral clearance लेकिन अगर यह इस तरीके से बन जाए तो यहां center यहां यह कुछ हेंगल पर क्या हो गया है अगर यहां से देखें तो यह कुछ हेंगल पर eccentric हो गया है तो इस तरीके को हम लोग बोलते हैं eccentric city और यह हमारा होगा diametral clearance या radial clearance जिसे हम लोग बोलते हैं ratio of this यह हमारा होता है जैसे हम लोग इसे हम लोग कह सकते हैं माल लेज़े sigma से denote करें तो c upon c1 कह सकते हैं eccentric city को हम लोग e से denote करते थे या इसे हम लोग एक फार्मूला और याद रखिएगा c minus ho upon c1 लिख सकते हैं या इसे हम लोग 1 minus ho upon c1 लिख सकते हैं या इसे हम लोग 1 minus 2 ho upon c लिख सकते हैं इस तरीके का रिलेशन आपका होगा तो इसे हम लोग बोलेंगे eccentric city ratio या attitude तो यह हमारा हो जाएगा एक important formula next चलिए अब इसके आगे हम लोग पढ़ते हैं यह सब exam के related important formula हम लोग देख रहे हैं चलिए हम लोग थोड़ा से देख लेते हैं sort and long bearing का formula क्या होता है जैसे sort and long bearing जैसे support करिए यह हमारी sap होती है और यह हमारी bearing लगी हुई है चलिए यह sap हो गई और यह bearing लगी हुई है यह sap आपकी rotate कर रही है अब यहाँ पर क्या होगा इस sap का diameter d होगा और इस bearing का भी diameter या bearing sap की length L मान लिजे यहाँ से लेके यहाँ तक यह sap की length L हो जाए और diameter d हो जाए तो अब यहाँ से क्या हो जाएगा length upon diameter is called is denoted the short and long length of bearing ऐसे देखे L by d is denoted the length of bearing that means अगर हम point 1 की बात करें short length bearing क्या होगी very very important है पूछा जाता है बहुत बार short length bearing short length bearing का मतलब हो जाएगा L by d is less than 1 length upon diameter is less than 1 length यह हो जाएगा diameter यह हो जाएगा second point बात करते हैं देखें square bearing क्या होगी square bearing का मतलब length और diameter आपका क्या हो जाएगा समान हो जाएगा तो यह आपका ऐसी ही तो बनेगा यह length और यह diameter समान हो जाएगा तो आपका square बन जाएगा यानि कि L by d is equal to 1 जब length upon diameter एक के बराबर हो तो square bearing कहलाएगे next आपका हो जाएगा third long bearing अब आपको इस formulation समझ में आ गया होगा कि L by d less than 1 होगा तो short bearing और L by d greater than 1 होगा यह कहलाएगी long bearing तो इस तरीके से इसे भी note करिए length of bearing फिर हम लोग यहाँ पर इससे related एक और formula generate करते हैं heat dissipation and bearing characteristic number इसे note करिए फिर आगे हम लोग denote करते हैं चलिए bearing characteristic number देख लेते हैं और उसके बाद फिर heat dissipation और लोग देख लेते हैं bearing characteristic number यह भी पूछा जाता है bearing characteristic number इसके लिए बस आपको एक formula याद रखना है formula आपको यह याद रखना है mu is equal to phi और कोस्टक में zn upon p zn upon p कॉमा याद रखिएगा d by c कॉमा याद रखिएगा l by d इस तरीके से एक relation याद रखिएगा mu is equal to phi zn upon p कॉमा d by c कॉमा l by t l by d अब इस formula में यह जो mu होगा coefficient of fraction coefficient of fraction होगा और जो phi होगा वो हमारा functional relationship of bearing होगा functional relationship of bearing इसकी value दी रहेगी और इसके बाद जो c हमारा होगा यह c हमारा होगा वो हमारा क्या हो जाएगा diametral clearance या radial clearance c1 होता तो radial clearance और c है तो diametral clearance और जेड़न अपान पी इस काल bearing characteristic नमर यह हमारा होता है जेड़न अपान जेड़न अपान यह हमारा bearing characteristic नमर कहलाता है है न तो इस तरीके से यह हमारा निकल जाएगा bearing characteristic नमर यह भी हमारे लिए एक important formula होता है अब एक last formula देखे जब यह bearing high speed पर rotate करेगी तो यहाँ पर fraction की बज़र से heat generate होगी वो heat इस oil की माद्यम से loss होकर आगे reject होगी तो कितना heat loss होगा कैसे rejection होगा उसके लिए बस आप एक formula जानने जाएगा क्योंकि derivation नहीं आएगा केबल formula आएगा और वो formula का क्या नाम होगा heat generation in bearing जो bearing हमारी होगी उसमें हमारा कितना heat generate हो सकता है या कितना heat हमारा loss हो सकता है उसके लिए देखिएगा हमारा क्या होता है देखिए यदि हमारा heat generate होगा तो friction की वज़े से power losses होगे तो कितना power loss होता है वो देख लिजए power loss ये जो power loss अगर हम लोग इसे P loss पढ़े तो power loss हमारा किसके बराबर होता है जो हमारे पास W होता है load और जो हमारे पास fractional velocity भी होती है उसमें coefficient of fraction का multiply कर देते हैं तो ये हमारा निकल आता है power loss इसमें जितनी power क्या हम 10 kW पावर दे रहे हैं ड्राइबर को तो पूरी की पूरी 10 kW इस पे survive कर जा रही है कुछ fractional losses की वज़े से loss में चली जाती है तो वही जो power हमारी loss में होगी वो किसके होगी W is equal to हमारा क्या है where W बराबर radial load of bearing जो radial उपर से इसे लगा होगा radial load कॉमा mu बराबर आपको पता है coefficient और V बराबर आपको क्या है fractional velocity fractional velocity तो इस तरीके से यह हमारा होता है heat generation in bearing एक formula आप देख लीजेगा heat dissipation का क्या होता है heat dissipation यहीं पर note कर दे रहा है यह यहाँ पर note कर दे रहा है चलिए यहीं पर note कर दे रहा है बस formula याद रखिएगा कितना heat हमारा dissipate करेगा generate करने के लिए जो power loss हुआ यह आ गया चलिए heat dissipation in bearing के लिए formula देख लेगी यद इसे हम लोग HD से denote करें heat dissipation का मतलब यद यसे हमारी bearing हो तो यह हमारा heat को dissipate करें या यहाँ पर जितना heat हमारी इधर reject हो इधर reject हो इधर reject हो इधर इधर तो कितनी हमारी heat dissipate होगी उसे हम लोग HD से denote करें तो यह हमारा formula एक बन के आता है डेल्टा T प्लस देखें 18 का square plus area अपन यह हमारा एक formula होता है डेल्टा T प्लस 18 का whole square plus area अपन area बराबर हमारा क्या होता length of sap into length of sap into diameter of sap जहां पर डेल्टा T इस bearing पर generate हुआ temperature होता है वेर डेल्टा T इस bearing temperature यह सब formula डारेक्ट याद रखेंगा derivation नहीं area बराबर A is equal to L into D of journal and K आपका क्या है एक constant है जिसकी देखें दो values होती है आपका K 0.484 होता है 0.273 K की दो value होती है 0.484 से 4 या 0.273 इस तरीके से इस K की value हम लोग रख देते हैं 0.484 या 0.273 अब यह देखिया आपने देखा यह हम लोगों ने complete किया पूरा bearing का topic कितने type की bearing होती है कौन कौन से bearing होती है और उनका use कहां पर करते हैं और उनमें कैसे हम लोग design करते हैं तो यह पूरा का पूरा bearing का topic हम लोगों अच्छे से complete किया I hope आपको सारी चीज़ अच्छे से clear हुई होगी तो हम लोग student अपना topic यहीं पर complete करेंगे और last lecture हम लोग एक topic हमारा बचा हुआ है gear design most important topic होता है जो tom में भी आता है tom मतलब theory आप machine में भी और machine design में भी आता है तो इसको भी हम लोग complete करेंगे next lecture में फिर इसके बाद हमारा machine design का subject अच्छे से complete हो जाएगा और फिर हम उम्मीद करेंगे कि इससे related जो भी topics आपने पढ़ा है वो जो आगे सामने SSCJ के exam होगा उसमें आप उसको complete करके आएगे या आगे कोई भी exam आएगा उसमें भी आपका जो भी questions इससे related आएगा आप उसको attempt करके आएगे तो चलिए हम लोग अपना lecture आज यहें पर stop करते हैं Thank you all of you